भारत के युवाओं के पास अलग-अलग सेक्टरस में काम करने की स्कील रहनी भहुत जरूरी है इसके लिए देश में उच्च सिक्षा संस्थानों काउशल विकास संस्थाना का भी युद्धस तरपन निर्माण हो रहा है साल 2014 से 2022 के बीच हर साल एक नया IIT और एक नया IIM तयार हुआ है पिछले नव वर्सों में आउसतन हर हफ्ते एक युनिवर्सिटी और हर दिन एब्री डे दो कॉलेज खोले गए हैं हमारी सरकार आने से पहले देश में 720 के आसपास युनिवर्सिटी थी अब इनकी संख्या बढ़कर ग्यारा सो से जादा हो गई है साथ दसकों में देश में सिरफ साथ एम्स तयार किये गए थे पिछले नव वर्षों में हम 15 नए एम्स बनाने की तरफ बढ़े हैं इन में से कई अस्पतालों ने अपनी सेवाए देनी भी शुरू कर दी है 2014 तक पूरे देश में 400 से भी कम मेडिकल कॉलेज थे आज इनकी संख्या लगबग 700 हो चुकी हैं कॉलेज बढ़े तो स्वाभायक तोर पर सीटों की संख्या भी बढ़ी है युवाओं के लिए उच्च सिख्षा की पढ़ाई के अवसर बढ़े हैं साल 2014 से पहले हमारे देश में MBBS और MD की सीटे सिर्फ 80 हजार के आस्पास ही होती थी अब देश में MBBS और MD की सीटे बढ़कर एक लाग सत्तर हजार से भी ज़्यादा हो गई हैं साथियों किसी काम के लिए काउशल का विकास करने में हमारी ITIs ये भी महत्वपुण भूमी का निभा रही हैं बीते नव वर्षों में देश में लगवग हर रोज एवरी डे एक नई ITIs का निर्माण किया गया है आज देश की करीब 15,000 ITIs में देश की नई जरुरतों के मुताबिक नए कोर्से शुरू किये जा रहे हैं पी-म कौशल विकास योजना के तहट अब तक सवा करोड से जादा युवाओं को स्क्रील ट्रेनिंग भी दी गई है साथियों सरकार के इन प्रयासों से कितने ही नए सेक्टर्स में रोजगार के नए आउसर बन रहे हैं मैं आपको सिर्फ एक उधारन देना चाहता हूँ इपी-एफों का अगर हम वर्थ 2018-19 के बाद के इपी-एफों के नेट पेरोल के आंकड़ों को ही देखें तो साड़े चार करोड से जादा लोगों को फॉर्मल जॉब्स मिली है Employee Provident Fund Organization का जो पेरोल डेटा है उसे साब पता चलता है कि भारत में फॉर्मल जॉब्स में निरंतर वृद्धी हो रही है फॉर्मल जॉब्स में इस वृद्धी के साथ ही देश में स्वरोजगार के मौके भी लगातार बटर है झाले साथ है